आज का हमारा विषय है बारह मा Barahmasa. यह जो रचना है मलिक मुहम्मद जायसी द्वारा रचित है। अब इसके प्रश्न करने से पहले हम Barahmasa में क्या चीज़ है वो आप जान लीजिए, ताकि आप प्रश्नों को स्पष्ट ढंग से लिख सकें। तो यह जायसी की प्रसिद्ध रचना पद्मावत के Barahmasa के कुछ अंश से लिए गए। इस पाठ में नायिका है जो, उसका नाम है नागमती के विरह का वर्णन है। कवि ने शीत के अगहन और पूस माह में नायिका की विरह दशा का चित्रण किया है। प्रथम अंश में वियोग में, नायक के वियोग में नायिका का विरह की अग्नि में जल रही है, अर्थात वो दूर है उससे, उसका प्रेमी, तो विरह अग्नि में जलना दिखाया गया है। भंवरे और काक के समक्ष अपनी स्थितियों का वर्णन करते हुए नायक को संदेश भेज रही है। और द्वितीय जो अंश है उसमें विरहिणी नायिका के वर्णन के साथ साथ शीत में उसका शरीर कांपने और वियोग से हृदय कांपने का सुंदर चित्रण इसमें है। तीसरे में आप बात करेंगे तो चकई और कोकिला से नायिका के विरह की तुलना की गई है। नायिका विरह में शंख के समान कमजोर हो गई है, शंख के समान कमजोर दिखा गया है। तीसरे अंश में माघ महीने में जाड़े से कांपती हुई नागमती का विरह का दशा का वर्णन है और वर्षा का होना, पवन का बहना यह और ज्यादा बढ़ा रहा है। फागुन मास में चलने वाले पवन झकोर कर उसको शीत को और ज्यादा बढ़ा रहे हैं, अर्थात चौगुना कर रहे हैं। सभी फाग खेल रहे हैं, परंतु नायिका विरह ताप में अधिक संतप्त होती जाती है। अब हम इसको करने के बाद सीधा प्रश्नोत्तर पर आते हैं कि अब जैसा कि पहले उसमें स्पष्ट किया गया था, अगहन मास की पूछा गया, अगहन मास की विशेषता बताते हुए विरहिणी नागमती की व्यथा का वर्णन कीजिए। अपने शब्दों में आपको इसका चित्रण करना है। तो अगहन मास में दिन छोटे हो जाते हैं और रातें बड़ी हो जाती हैं। नागमती के लिए यह परिवर्तन बहुत ही कष्टप्रद है, क्योंकि कष्टप्रद अर्थ दुख देने वाला, कष्टदायी है, क्योंकि दिन तो जैसे तैसे कट जाता है परंतु रात नहीं कट पाती। रात में उसे रह रहकर प्रिय की याद सताती है। वह घर में अकेली होती है, अतः यह स्थिति उसे वियोग के चरम तक ले जाती है। उसकी स्थिति ऐसे ही है जैसे दीपक की बाती। दीपक की बाती पूरी रात जलती रहती है, नागमती वैसी ही विराग्नि में जल रही है।
अगन मास की ठंड जमाने वाली होती है। नागमती के हृदय को तो यह ठंड कपा रही है। वह सोचती है, यदि उसके पति उसके साथ होते तो इस ठंड को भी झेल जाती, परंतु उनकी अनुपस्थिति इसके बल को दुगना किए जा रही है। वह यही सोचकर व्याकुल हो रही है, स्त्रियाँ पति की उपस्थिति में बनाव श्रृंगार कर, करने में लगी रहती हैं, परंतु नागमती के लिए यह बनाव श्रृंगार कष्टप्रद लग रहा है। उसके पति प्रवेश को गए हैं, अतः वह किसके लिए श्रृंगार करे। लोग शीत की मार से बचने के लिए स्थान स्थान पर आग जलाकर बैठे रहते हैं, परंतु नागमती को तो विरह रूपी अग्नि अंधी अंदर ही अंदर जला रही है। नागमती के लिए अगन मास कुछ राहत नहीं देता है, क्योंकि बाहर कितनी भी ठंड क्यों ना हो, परंतु विराग्नि अंदर रहकर उसे जला देती है। ये इसमें नायिका की व्यथा का वर्णन किया गया है। प्रश्न दो में देखिए, जियत खाए मुए न छाड़ा पंक्ति के संदर्भ में क्या कहती है। इसमें जो है नागमती का पति परदेश गया हुआ है, पति की अनुपस्थिति उसे भयंकर लगती है, वह पति के वियोग में जल रही है। एक स्थान पर पति के वियोग से उत्पन्न विरह को उसने बाज रूप में चित्रित किया है। यहाँ पे लेखक ने विरह को बाज रूप में चित्रित किया है। जिस तरह बाज अपने शिकार को नोच नोच कर खा जाता है, वैसे ही विरह रूपी बाज नागमती को जीवित नोच नोच कर खा रहा है। उसे लगता है जैसे विरह रूपी बाज उसे अपना शिकार बनाने के लिए नजर गड़ाए बैठा है, जो उचित अवसर मिलते ही उसे नोचने लगता है। जब तक यह बाज उसे पूर्ण रूप से खा नहीं लेगा, तब तक वह उसका पीछा नहीं छोड़ने वाला है। भाव यह है कि नागमती के लिए पति से अलग होने की स्थिति बहुत ही कष्टप्रद है। विराग्नि उतने ही उग्र होती जा रही है कि उसका विपरीत असर प्रत्यक्ष रूप से न दिखाई दे, परंतु अप्रत्यक्ष रूप से वह उसे लील रहा है। वह चाहकर भी स्वयं को सांत्वना नहीं दे पा रही है, बस उस विराग्नि में जले जा रही है। ये अलग अलग महीने में विरहिणी की व्याकुलता को और दुख को दिखा गया है। अब माघ महीने में विरहिणी की अनुभूति पूछ रहे हैं, उसका कष्ट पूछ रहे हैं, उसको क्या अनुभव होता है। माघ के महीने में ठंड अपने विकराल रूप में विद्यमान होती है, चारों ओर पाला अर्थात कोहरा छाने लगता है। विरहिणी के लिए यह स्थिति भी कम कष्टप्रद नहीं है। इसमें विरह की पीड़ा मौत के समान होती है। यदि पति की अनुपस्थिति इस तरह रही तो माघ मास की ठंड उसे अपने साथ ही ले जाकर मानेगी। यह मास उसके मन में काम की भावना को जागृत करता है। वह प्रीतम से मिलने को व्याकुल हो उठती है। इसी बीच इस मास में होने वाली वर्षा उसकी व्याकुलता को और भी बढ़ा देती है। वर्षा में भीगी हुई नागमती को गीले वस्त्र तथा आभूषण तक तीर के समान चुभ रहे हैं। उसे बनाओ श्रृंगार तक भाता नहीं है। प्रियतम विरह में तड़पते हुए इस सूख कर, कर प्रियतम के विरह में तड़पते हुए वह सूख कर कांटा हो रही है। ऐसा लगता है इस विरह में इस प्रकार जल रही है कि उसका शरीर राख के समान उड़ ही जाएगा। वह इतनी कमजोर हो गई है कि जलने के बाद जब राख बनेगी तो वह सोचती है कि वो उड़ ही जाएगी। अगले प्रश्न में देखिए, वृक्षों से पत्तियों तथा वनों से ढाके किस माह में गिरते हैं, इससे विरहिणी का क्या संबंध है? फागुन मास के समय वृक्षों से पत्तियाँ तथा वनों से ढाके गिरते रहते हैं। विरहिणी के लिए यह माह बहुत ही दुख देने वाला है। चारों ओर गिरती पत्तियाँ उसे अपनी टूटती आशा के समान प्रतीत हो रही हैं। हर एक गिरता पत्ता उसके मन में विद्यमान आशा को धूमिल कर रहा है कि उसके प्रियतम शीघ्र ही आएँगे। पत्तों का पीला रंग उसके शरीर की स्थिति को दर्शा रहा है। जैसे अपने कार्यकाल समाप्त हो जाने पर पत्ते पीले रंग के हो जाते हैं, वैसे ही प्रियतम के विरह में जल रही नायिका का रंग पीला पड़ रहा है। अतः फागुन मास उसे दुख, उसके दुख को शांत करने के स्थान पर और ज्यादा बढ़ा रहा है। फागुन के समाप्त होते ही वृक्षों में नई कोपलों तथा फूल आकर उसमें पुनः जान डालेंगे, परंतु नागमती के जीवन में सुख का पुनः आगमन कब होगा यह कहना संभव नहीं है। ये प्रश्न पांच में पंक्तियों की व्याख्या पूछी गई है। ये चार व्याख्याएं आपसे पूछी गई हैं। तो पहले उसमें आप देखेंगे, दुखी नागमती भौरों तथा कौओं से अपने प्रियतम के पास संदेशा ले जाने को कहती है। उसके अनुसार वे उसके विरह का हाल शीघ्र ही जाकर उसके प्रियतम को बताएं। प्रियतम के विरह में नागमती कितने दुख भोग रही है उसका पता प्रियतम को अवश्य लग जाना चाहिए। अतः वह उन्हें संबोधित करते हुए कहती है कि तुम दोनों वहां जाकर प्रियतम को मेरी स्थिति बताना और कहना कि तुम्हारी पत्नी विरह रूपी अग्नि में जलते हुए मर गई।
उस अग्नि से उठने वाले काले धुएँ के कारण तुम्हारा रंग भी काला पड़ गया है। अर्थात कौवे को कह रही है कि अगर पूछे तुम्हारा रंग काला कैसे पड़ा तो कह कह देना कि तुम्हारी पत्नी मर गई और जो उससे धुआँ उड़ा उससे उस कौवे का रंग काला पड़ गया। खै वाली पंक्तियों में आप देखेंगे, नागमती अपने प्रियतम को अपनी विरह रूपी दशा का वर्णन कर रही है। वह कहती है कि हे प्रियतम, तुमसे अलग होने पर भी मेरी दशा बहुत ही खराब हो गई है। मैं तुम्हारे वियोग में इतना रोई हूँ कि मेरी आँखों से आँसू रूप में सारा रक्त बाहर निकल गया है। इसी तरह तड़पते हुए मेरा सारा मांस भी गल गया है और मेरी हड्डियाँ शंख के जैसे श्वेत दिखाई दे रही हैं। वे आगे कहती हैं कि तुम्हारा नाम लेते लेते मैं सारसों की जोड़ी के समान तड़प तड़प कर मर गई हूँ। इस तरह मैं मृत्यु के समीप हूँ, अतः तुम शीघ्र आकर मेरे पंखों को समेट लो। प्रस्तुत पंक्तियों में नागमती कहती है, गै पाठ में देखेंगे कि हे प्रियतम, मैं तुम्हारे वियोग में सूखती जा रही हूँ। मेरी स्थिति तिनके के समान हो गई है, अर्थात मैं कमजोर हो गई हूँ। मैं इतनी दुर्बल हो गई हूँ कि मेरा शरीर वृक्ष के समान हिलने लगता है। अर्थात जिस प्रकार वृक्ष हवा के झोंके से ही हिलने लगता है, उसी प्रकार मैं कमजोर होने के कारण हिल जाती हूँ। इस पर भी विरहाग्नि मुझे राख बनाने को आतुर है, व्यग्र है तथा मेरे तन की राख को भी उड़ा दिए जा रहा है। चौथे में घ पार्ट में आप देखेंगे, नागमती अपने मन के दुख को व्यक्त करते हुए कहती है, मैं स्वयं के तन को विराग्नि में जलाकर भस्म कर देना चाहती हूँ। इस तरह मेरा शरीर राख का रूप धारण कर लेगा और पवन मेरे शरीर को उड़ाकर मेरे प्रियतम के रास्ते में बिखेर देगी। इस प्रकार मार्ग में चलते हुए अपने पति को, पति में राख रूप में स्पर्श पा जाऊँगी। अगले उसमें प्रश्न में आप देखेंगे कि प्रथम दो छंदों में अलंकार छांटने हैं आपको और उनसे उत्पन्न काव्य सौंदर्य पर टिप्पणी की है। पहले पद में आप अगर अलंकार छांटने की बात करेंगे तो प्रस्तुत पद की भाषा अवधि शब्दों में इतना सटीक वर्णन किया गया है कि भाषा प्रभाव में ही और गेयता के गुणों से भरी है। भाषा सरल और सहज है। इसमें दुख, दग्ध तथा जोबरजर में अनुप्रास अलंकार, वियोग से उत्पन्न विरह को बहुत मार्मिक रूप से वर्णन किया गया है। विरह के दुख को तीव्रता पूरे पद में दिखाई देती। अगर दूसरे पद की बात करोगे आप तो भाषा जायसी की अवधि है और इस पद की भी फिर अवधि है। शब्दों का सटीक वर्णन किया गया है। गेयता है अर्थात गाई जा सकती है, सरल है और विरह बाड़ी में अनुप्रास अलंकार है। कपी कपी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। पूस के माह में ठंड की मार का सजीव वर्णन किया गया है। ये आपके चैप्टर जायसी द्वारा रचित Barahmasa और इसमें जो कोई भी आपके और जानकारी आपको चाहिए तो या आपको ये पीडीएफ के रूप में चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स पर लिख सकते हैं।